So hey guys, welcome back to the channel the Bitcoin Burner. So आज की वीडियो में हम बात करेंगे ओवरऑल cryptocurrency मार्केट के बारे में, जानेंगे क्या न्यूज़ निकल के आई है पास्ट 24 आवर्स में जो मार्केट पे इंपैक्ट डाल रही है और आने वाले दिनों में हमको जो मार्केट में इंपैक्ट डालती दिख सकती है, सारी अपडेट्स दूंगा आपको इस वीडियो में। वीडियो इंपॉर्टेंट होने वाली है तो वीडियो को पूरा देखें और एंड तक देखें। एंड यस यार, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें एंड वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें ताकि सपोर्ट बना रहे। सो टाइम नहीं वेस्ट करते, सीधा शुरू करते हैं। सो, अगर हम देखें ओवरऑल cryptocurrency मार्केट आपको ग्रीन देखने को मिल रही है। हम काफ़ी खुश हैं क्योंकि कल ये बिल्कुल जब रेड में होती है तो पैनिक मोड ऑन हो जाता है एंड अब ये ग्रीन में है। एंड इसके ग्रीन के रीजंस काफ़ी सारे हैं, कई पॉजिटिव न्यूज़ बहुत बड़ी बड़ी निकल के आई हैं, सबकी बात करेंगे, बट थोड़ा सा मार्केट का ओवरव्यू ले लेते हैं। सो, जैसे कि मैं मार्केट अभी देख रहा हूँ 1.53 ट्रिलियन डॉलर्स है और कल से 2.12% का इंक्रीज़ है। कल I think जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था जो मार्केट कैप था वो 1.46 ट्रिलियन डॉलर हो गया था एंड काफ़ी मतलब पैनिक सिचुएशन हो गया था। एंड कल बीटीसी ने भी 31,000 का लेवल टच किया था एंड सबको लग रहा था कि वहाँ से नीचे जा सकता है, बट वहाँ से एक बाउंस देखने को मिला एंड अभी 33, 34 के बीच में ट्रेड कर रहा है। जो एथ है हमको ये भी अब पॉजिटिव्स में twenty five, twenty five hundred देखने को मिल रहा है। B N B three hundred fifty three and Cardano one point five six, कल कार्डानो काफ़ी नीचे आ गया था, I think one point four zero तक आ गया था। Dogecoin 32 सेंट्स कल I think ये 31 पे ट्रेड कर रहा था। एक्स आर पी 86 पे ट्रेड कर रहा है। एंड ये हैं various coins. And last one hour की जो मैं बात करना चाहता हूँ, आप देख सकते हो लास्ट वन आवर में B T C one point ten percent up है and Ethereum two point zero seven percent up है। टॉप गेनर्स की बात करूँ तो हम देख सकते हैं बिटकॉइन गोल्ड जो कि 31% से अप है एंड थीटा फ्यूल तो बढ़ता ही जा रहा है। जब हमने थीटा फ्यूल की वीडियो बनाई थी I think theta fuel बहुत नीचे था एंड हमारे best recommended content, recommended coins में से वो था। एंड अगर आपने उसकी वीडियो देख के अगर इस पर इन्वेस्ट करने का सोचा होगा तो आप अभी बहुत अच्छे प्रॉफिट में होंगे। सोलाना आप देख सकते हैं, ये सारे हैं टॉप गेनर्स। और टॉप लूजर्स की मैं बात करूँ तो आईसीपी टॉप लूजर है, सेल्सियस 6% से डाउन है, नेक्सो 3% से डाउन है। सो ये हैं रिस्पेक्टिव कॉइन्स जो कि अप एंड डाउन है। बट जो ओवरऑल मार्केट का सिचुएशन ये था कि कल बहुत बिटकॉइन फ्लैट हो गया था, नीचे जा रहा था एंड 32 के जब नीचे ट्रेड किया था और उस बहुत सारे रिस्क थे लॉसेस के, बट वहाँ से बाउंस देखने को मिला। एंड जो ऑल्ट कॉइन्स हैं उन्होंने अपना जो इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल्स थे मोस्टली सबके ब्रेक हो गए और वहाँ से नीचे वो फॉल किए, बट स्टिल they are अभी स्टेबल। मार्केट ओवरऑल मैं कहूँगा नहीं कि स्टेबल कंडीशन है, बट अभी स्टेबल है नहीं। मार्केट रिकवरी मोड में आने की कोशिश कर रही है। रिकवरी आपको पता है एक दिन डिप जाता है, हर दूसरे दिन रिकवरी की कोशिश करती है, बट कोई ना कोई ऐसा इंस्टेंस हो जाता है या कोई ना कोई ऐसा फड की न्यूज़ या कुछ निकल ही आता है जिसके करके मार्केट नीचे जाती है। तो अब जो पॉजिटिव न्यूज़, बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है, जो सबसे बड़ी है कि एल सल्वाडोर ने पास कर दिया है बिटकॉइन का बिल। तो आपको मैंने बताया था 2-3 दिन पहले जो वीडियो बनाई थी कि एल सल्वाडोर के जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने बोला था कि हम जो है बिटकॉइन को लीगल टेंडर में जाना मतलब इम्प्लीमेंट करना चाहते हैं। एंड अब वही हुआ, वो बिल गया पार्लियामेंट में और वो बहुत अच्छे से पास हुआ, उसको 60 वोट्स मिले आउट ऑफ 84। एंड अब ये 90 डेज़ जब एक बार ये ऑफिशियल गजट में जब पब्लिश हो जाएगा जो है पार्लियामेंट के एंड एल सल्वाडोर के, उसके बाद वो 90 डेज़ के अंदर वो ऑफिशियल हो जाएगा। एंड बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है एंड ये दर्शाता है और ये बताता है कि कैसे ओवरऑल वर्ल्ड में एल सल्वाडोर एक प्रॉपर फर्स्ट कंट्री बनी है जिसने बिटकॉइन को प्रॉपरली रेगुलेट करके एक लीगल टेंडर बनाया है। And even for payment methods and सब चीज़ों के लिए एक बिटकॉइन अब एक लीगल टेंडर है और ये बहुत बड़ी न्यूज़ है। एंड इसके करके हमको एक बहुत पॉजिटिव एक जंप भी देखने को मिला बीटीसी में। अगर मैं बीटीसी के चार्ट में जाऊँ तो बीटीसी कल से जब डाउनफॉल आया था ट्रंप के भाषण के बाद एंड ट्रंप उसके बाद जो न्यूज़ेज़ आई हैं चाइना फंड ये वो, उसके बाद हमको नीचे देखने को मिला था और ये ट्रेड कर रहा था 50 ई एम ए जो लाइन है उसके नीचे ही एंड इसको एज ए रेजिस्टेंस ट्रीट कर रहा था और thirty four one one four एक रेजिस्टेंस थी, बट वहाँ से अब आप देख सकते हो एक अच्छा बाउंस मिला है इसको। Thirty two thousand three hundred fifty one एक एक्ट कर रहा था एज अ सपोर्ट, कल नीचे गया था thirty thirty thousand nine hundred ninety two, इसको यहाँ से बाउंस मिला। एंड उसके बाद से आप देख सकते हो कि अब ये रेजिस्टेंस ब्रेक करने की कोशिश कर रहा है जो thirty four one one two, आप देख सकते हो thirty four thousand twenty three पे थी एंड अब ये thirty four thousand one one eight पे है। एंड होप कर सकते हैं अगर हमको यहाँ से एक अच्छा ट्रेड वॉल्यूम देखने को मिले, इन्वेस्टमेंट पॉजिटिव में मिले। प्लस एक बहुत पॉजिटिव इंडिकेटर ये है जी कि कल से, कल आई थिंक मॉर्निंग में जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा था तो बिटकॉइन एक ओवर सेलिंग कंडीशन में था, बट अब बी टी सी सिक्सटी वन है R S I one hour chart पे। यही अगर मैं आपको फोर आवर चार्ट पे लेके जाऊँ तो हमको यहाँ पे देखने को मिलता है कि आर एस आई की वैल्यू फोर्टी सिक्स हो गई है, I think forty three forty two पे था सुबह। और जैसे जैसे देख रहा हूँ मैं आर एस आई भी ऊपर जा रहा है, मतलब कि येस जो न्यूट्रल पे हो रहा है एंड बाइंग हो रही है शायद बी टी सी की। अगर हम टेक्निकल्स में चेक करें तो लास्ट फोर आवर तो आपको सेल देखने को मिलेगा, बट वन आवर में बाय सिग्नल है, फिफ्टीन मिनट्स में स्ट्रॉन्ग बाय है, फाइव मिनट्स में स्ट्रॉन्ग बाय है एंड वन मिनट्स में स्ट्रॉन्ग बाय है। सो इससे हमको पता लगता है कि इस न्यूज़ का क्या इफेक्ट पड़ा है एंड ओवरऑल वर्ल्ड में ये बहुत एक बड़ी न्यूज़ है। एंड अगर हम बात करें कि ये बिल का आफ्टर बिटकॉइन के वाइट पेपर के बाद ये अब एक बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट बनेगा बिटकॉइन का, क्योंकि अब बिटकॉइन एक लीगल टेंडर है, टेंडर है एक कंट्री में। सो बहुत बड़ी पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है। एंड अगली न्यूज़ की बात करें तो माइक्रो स्ट्रेटेजी ने अपने इंक्रीज़ किए हैं डेब्ट्स, पहले 400 मिलियन थे एंड अब उन्होंने वो 500 मिलियन में किए हैं। क्यों? क्योंकि अब वो चाहते हैं कि अब वो और ज़्यादा बिटकॉइन को एक्वायर करें और एक स्पेकुलेटिव अटैक करना चाहते हैं वो यूएस के डॉलर के अगेंस्ट। सो ये एक मूव उन्होंने किया है जिसमें वो और ज़्यादा बिटकॉइन को अक्यूमुलेट कर रहे हैं। अगर मैं आपको ट्रेजरीज की दिखाऊं बिटकॉइन की तो सबसे बड़ा होल्डर अगर आप देखोगे माइक्रो स्ट्रेटेजी ही है, नंबर वन पे आता है। एंड अब इन्होंने और ज़्यादा बिटकॉइन एक्वायर करने की मतलब प्लानिंग कर ली है। सो लेट्स सी आगे कैसे मूव जाता है, क्योंकि ऑलरेडी हमने देखा कि माइक्रो स्ट्रेटेजी को कितना ज़्यादा वो आ, मतलब कि लोग उनको क्रिटिसाइज़ करते हैं कि उन्होंने इतनी ज़्यादा होल्डिंग करके रखी हुई है। आप सबको पता है माइकल सेलर के पास नियर अबाउट 92,000 बिटकॉइन है और देख सकते हो ninety two thousand seventy nine and बहुत ज़्यादा बिटकॉइन एक्यूमुलेट करके रखे हैं। लेट्स सी ये आगे अब कैसे इसको मूव करते हैं।
एंड क्या इनका मूव रहता है। अगली एक नई पॉजिटिव न्यूज़ निकल के ये है कि पेपाल, जिसने अभी नियरली चार नई cryptocurrencies को नया नया ट्रेडिंग में लेके आए थे, जिसमें था बिटकॉइन, ethereum, लाइटकॉइन और बिटकॉइन कैश, उसमें अब टू बिलियन का हो गया है जो मंथली था उनका ट्रेड मई में, और बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है। और डेली ट्रेडिंग वॉल्यूम हाई होती जा रही है, फाइव टाइम्स हायर हो गई है। सो इससे पता लगता है कि कैसे जो crypto का अडॉप्शन है और ट्रेडिंग कितनी ज़्यादा नए नए प्लेटफॉर्म्स में भी अडॉप्शन होनी शुरू हो गई है। एंड अगली न्यूज़ निकल के आ रही है, बड़ा एक इंटरेस्टिंग है, ये मैं आगे कवर करने वाला हूँ, आज बहुत इंपॉर्टेंट ये एक सेगमेंट होने वाला है इस वीडियो का, माइनिंग से रिलेटेड। सो जो रेनी सीजन है चाइना में आने वाला है, एंड ये जो है ये चाइना में टेस्ट करेगा कि कितना टाइट है चाइना का बिटकॉइन बैन, जो माइनिंग बैन है। हमने देखा चाइना में कितना ज़्यादा इसका सिलसिला चलता ही रहता है माइनिंग का। सो जो चाइना में ये होता है कि एक कई जो चाइनी प्रोविंसेस हैं, कई जो पार्ट्स हैं चाइना के, वो अभी इन्फॉर्मेशन नहीं बता रहे या पब्लिकली नहीं बता रहे कि क्या उन्होंने चाइना को बैन, जो माइनिंग है crypto की, बिटकॉइन की स्पेशली, वो बैन की है या नहीं in time of rainy season. क्योंकि रेनी सीजन में क्या होता है, चाइना में बहुत ज़्यादा जो हाइड्रो पावर है उससे ज़्यादा बहुत ज़्यादा इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होती है, और जो चाइना है वो एक हब था बिटकॉइन माइनिंग का, आप सबको पता है, और वहाँ पे बहुत हाई अमाउंट में माइनिंग होती है और जो बिटकॉइन है उसको अक्यूमुलेट किया जाता है। सो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर हो सकता है और ये टेस्ट हमको बताएगा कि क्या चाइना में सच में बिटकॉइन बैन है या नहीं। एंड अगली न्यूज़ यही निकल के आ रही है, एंड इसमें मैं कवर करना चाहता हूँ कि क्या बिट, अगर बिटकॉइन माइनिंग चाइना में बैन हो जाती है, ये गुड है या बैड है। तो मेरे अकॉर्डिंगली ये बहुत प्रॉपर अच्छा और पॉजिटिव मूव होगा। कैसे? क्योंकि हमने ऑलरेडी जो चाइना है उसमें देखा है कि जब लास्ट हमको, जब मई में हमको क्रैश देखने को मिला, फ्लैश क्रैश इस स्टार्टिंग में ही हमको एक देखने को मिला जब बिटकॉइन बहुत लो चल रहा था, एंड वो उसकी जो मेन स्टार्ट था, एक था, एक तो एलॉन मस्क थे, बट ये जो माइनिंग का जो कोल्ड, कोल्ड माइन में एक ब्लास्ट हो गया था, उसकी वजह से माइनस थर्टी परसेंट हुई थी मिड मई में। एंड उससे उसके बाद क्या हुआ था, अप्रैल में भी सेम हुआ था जब कोल्ड माइन में एक्सप्लोजन हुआ था मंगोलिया प्रोविंस के पास, उसमें क्या हुआ कि उसमें भी लॉस देखने को मिला हमको, बिटकॉइन की प्राइस नीचे आ गई थी हल्की। एंड अगर आप हिस्टोरिकल चार्ट देख सकते हैं तो ये हमको अप्रैल में जो डाउनफॉल देखने को मिला था और उसके बाद ये जो मई में डाउनफॉल देखने को मिला है बैन के बाद। सो ये इंडिकेट ये कर रहा है कि जो माइनर्स हैं शायद अब वो चाइना छोड़ के अब वो अलग अलग जगहों पे जाना चाहें। तो बेसिकली अगर हम देखें तो माइनर्स कहाँ जाएंगे, तो जो अभी न्यूज़ निकल के आ रही है तो उसमें निकल के आ रहा है कि जो माइनर्स हैं वो उन चाइना से उन कंट्रीज़ में जाएंगे या उन प्लेसेस पे जाएंगे जहाँ से चाइना के रिलेशनशिप्स अच्छे हैं, जैसे कि पाकिस्तान हो गया, कज़ाकिस्तान हो गया, ये जगहें होंगी जहाँ पे माइनर्स जाएंगे। और बहुत एक मैं कहूँगा ये पॉजिटिव न्यूज़ है। क्यों? क्योंकि अगर एक बारी चाइना से सारी माइनिंग निकल ही गई तो चाइना के पास अथॉरिटी भी नहीं रहेगी, सबसे बड़ा माइनिंग हब भी नहीं होगा, एंड क्या होगा, जितना भी फंड है सब ख़त्म हो जाएगा हमेशा के लिए, और जो माइनिंग है वहाँ से बिल्कुल ही ख़त्म हो जाएगी। और ये बहुत एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ निकल के आ रही है। एंड मैं ये ज़रूर चाहूँगा कि ऐसा हो, वहाँ से सब कुछ निकले, बैन करें, वो वहाँ से माइनिंग निकल जाए। कोई बात नहीं, शायद हमको एक टाइम का डाउनफॉल देखने को मिलेगा बिटकॉइन का जब वहाँ से सारे माइनिंग एक्शन एकदम हॉल्ट हो जाएंगे। बट येस, जब माइनिंग नए सेटअप्स होंगे दूसरी कंट्रीज़ में और जब एक प्रॉपर माइनिंग सेंटर्स बनेंगे, उसके बाद से जो हमको ये माइनिंग क्रैश देखने को मिलता है ड्यू टू माइनिंग रेट के डाउनफॉल से, वो नहीं देखने को मिलेगा।
ऑलरेडी मैंने कल के जो सेशन है उसमें जो मैंने कल की न्यूज़ दी थी मॉर्निंग में, उसमें मैंने बताया था कि देख सकते हो आप कल सेवन्थ जून को, मतलब कि हमारे जब मॉर्निंग थी तब वहाँ पे हैश रेट ड्रॉप हुआ था एंड आज ये फिर से ऑन राइज है एंड आज twelve point zero three percent से राइज है कल से। मतलब आप देख सकते हो कल माइनस इलेवन था और आज प्लस ट्वेल्व परसेंट हो गया है कल से। सो, ये हमको बताता है कि कैसे जो माइनिंग पावर है वो बहुत एक इन्फ्लुएंस लाती है। हालांकि मैं एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ कवर करना चाहता हूँ, ये मैं इस वीडियो में बता ही देता हूँ, वैसे तो ये लंबी हो ही जाती है। सो, इसमें ये है कि जो माइनिंग डाटा है, जो माइनिंग और जो बिटकॉइन का प्राइस है उसकी जो रिलेटिविटी कोरिलेशन अभी तक नहीं निकल के आया है। आने वाले उसको शायद पाँच से लेके सात आठ दस साल भी लग सकते हैं जब तक वो डाटा हमको और क्लियर हो जाएगा कि क्या माइनिंग का हैश रेट जो होता है बिटकॉइन और उसके प्राइस में कोई रिलेशन है। बट जो अभी तक नोटिस एक चीज़ ज़रूर की गई है, जब माइनिंग का हैश रेट ऊपर जाता है तो बिटकॉइन का प्राइस भी ऊपर जाता है। क्यों? क्योंकि जब माइनिंग बहुत ज़्यादा होती है तो जो माइनर्स हैं वो भी क्या करते हैं, बिटकॉइन को एक पॉइंट तक बहुत ज़्यादा एक्युमुलेट करना शुरू कर देते हैं। सो, जब भी कोई इन्वेस्टर इन्वेस्ट करना चाहे, अगर मतलब बिटकॉइन पे, या वो देखना चाहता है कि मार्केट डाउन जा सकती है या नहीं, तो मेरा एक छोटा सा सजेशन है, ये जो मेरी जो स्टडी है मैं उसके अकॉर्डिंगली कह रहा हूँ कि वो माइनिंग रेट हैश रेट को देख सकते हैं। ये मेरा पक्का कोई है नहीं, ये मेरा तरीका है कुछ देखने का, कई चीज़ों का नोटिस करने का, स्टडी करने का, जो मैंने स्टडी किया है। तो आप माइनिंग हैश रेट को ध्यान में रख के कर सकते हैं, क्योंकि अगर कहीं पावर आउटेज हुआ है तो हमको कई जगहों पे माइनिंग से फ्लैश क्रैश देखने को मिल सकता है बिटकॉइन के बेस प्राइस में। हालांकि ये हर बार नहीं होता, ये हर बार नहीं होता है, ये इसका कोई full data full flash data नहीं है, बट जितना मैं इसको स्टडी कर रहा हूँ इसका कहीं ना कहीं एक ना एक पॉइंट पे जाके कुछ ना कुछ रिलेशन जरूर ज़रूर है बिटकॉइन के प्राइस के साथ। सो ये न्यूज़ निकल के आ रही है। अगली मैं न्यूज़ बताना चाहता हूँ, तो अगर आपको आज रात तक कोई फड नहीं मिलता तो एक फड ये है, और ये बड़ा अजीब सा फड है। सो ये इसको एज अ फड न्यूज़ लेना एंड इसको कोई ज़्यादा सीरियस मत लेना, ऐसा कुछ नहीं होने वाला। तो जो है क्या बोलते हैं, C F T C commission, commodity futures trading commission के जो हेड हैं, बॉस कमिश्नर, उन्होंने क्या बोला है कि जो ये जो डीफाई है ये बहुत बुरा आइडिया है एंड ये प्रोबेबली इलीगल है। तो मेरे को तो समझ नहीं आती आजकल लोग क्या कर रहे हैं। डीफाई आप सबको पता है, future is DeFi, decentralise financing future है। हम सब देख रहे हैं कि कैसे कैसे जिन नए नए प्लेटफॉर्म्स इंटीग्रेशन होते हैं, ethereum पे बहुत बड़े बड़े नए नए ब्लॉकचेन्स बनते हैं, एंड वहीं पे कई लोग आके कह रहे हैं भाई DeFi is bad idea and illegal. So मैं इस पर कुछ नहीं कहना चाहूँगा। तो रात को अगर आपको अगर कहीं से फड आर्टिकल उल के आए और कोई कहे कि डीफाई इलीगल है तो फालतू की बातों में पढ़ पढ़ना, कुछ कोई लोग आजकल कहते रहते हैं कुछ ना कुछ अजीब अजीब। अगली न्यूज़ में जाऊँ तो बहुत पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है। आजकल पॉजिटिव न्यूज़ निकलना भी मुश्किल हो गया है, बट अच्छी न्यूज़ ये निकल के आई है, अमेज़ॉन अब अपने ब्लॉकचेन स्टाफर्स हायर कर रही है विद एक्सपीरियंस ऑफ डीफाई, जो कि बहुत बड़ी न्यूज़ है, क्योंकि अमेज़ॉन आप सबको पता है कितना बड़ा है एंड they are making कि चाहते हैं कि अब वो ब्लॉकचेन स्टाफर्स को लाएं और डीफाई का एक्सपीरियंस अपने प्लेटफॉर्म पे लाने की कोशिश करें एंड इंटीग्रेशन कर पाएँ अमेज़ॉन के प्रोडक्ट्स के साथ। और अमेज़ॉन का ये मैनेज ब्लॉकचेन ए एम बी होगा, एक फुली मैनेज सर्विस होगी, accelerate customer ability, leverage blockchain technology और इनोवेटिव बिजनेसेस बनाने के लिए यूज़ केस, डीफाई के supply chain, financial services, identity use वगैरह सब करेंगे।
सो, बहुत एक बड़ी न्यूज़ है एंड लेट्स सी ये आगे कैसे मूव जाता है। बट ये हमको बता रहा है कि जो अडॉप्शन है वो उसकी जो एक सीड बोना था वो हमको एल सल्वाडोर ने बोता हुआ दिखा दिया है एंड अब आगे पॉजिटिव्स ही पॉजिटिव्स हैं फ्यूचर में। सो अगर आप अभी डिप से डर रहे हो या मतलब जो क्रैश हुआ है मार्केट का उसमें अगर आप पैनिक में हो, आपको बहुत ज़्यादा लॉस है, तो आप थोड़ा सा फ्यूचर में सोचो कि कितना बड़ा स्कोप बनता जा रहा है धीरे धीरे क्रिप्टोज़ का और crypto इंडस्ट्री का, स्पेशली बिटकॉइन और एडॉप्शन का। सो फ्यूचर बहुत ब्राइट है एंड हम सब होप करेंगे कि सब बेस्ट हो एंड लेट्स सी आगे कैसे होगा। एंड मैं ज़रूर ये कह सकता हूँ कि आज से पाँच साल बाद बहुत बड़ा फ्यूचर होने वाला है crypto का इस दुनिया में। अगली न्यूज़ निकल के आ रही है, ये भी बहुत पॉजिटिव न्यूज़ है एंड crypto एक्सचेंजेस ने सबसे बड़ा बिटकॉइन का आउटफ्लो मतलब एक्सपीरियंस किया है सेवन मंथ्स में। क्या अब ये रीज़न है चीयर का? तो इसमें क्या है, बुलिश सिग्नल शो ये कर रहा है कि मतलब अब थोड़ा सा ये है कि इंटरप्रेटेड थोड़ा ध्यान से लेना है इस चीज़ को। लेने में ये एक पॉजिटिव न्यूज़ है। हमने देखा कि बिटकॉइन की प्राइस अपने ऑल टाइम हाई से फिफ्टी परसेंट तो डाउन है ही, फोर्टी परसेंट तो है ही। एंड बट एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ ये निकल के आई है कि जो बिटकॉइन का जो आउटफ्लो है एक्सचेंजेस पे वो ऑन सर्ज है। तो इसका मतलब क्या होता है, लोग एक्सचेंजेस से अपने बिटकॉइन को या तो किसी कोल्ड स्टोरेज में डाल रहे हैं या अपने वॉलेट्स में लेके उसको स्टोर कर रहे हैं, but for a long term, ठीक है ना। crypto एक्सचेंजेस ने आउटफ्लो 22,550 बिटकॉइन का मंडे को किया, जो कि बिगेस्ट सिंगल डे था सिंस नवंबर 2020। ग्लास नोड का डाटा है और ये बहुत इंपॉर्टेंट मतलब एक फैक्ट बन जाता है कि कैसे जो बिटकॉइन का आउटफ्लो हो रहा है, हम इनफ्लो में हमेशा हमको थोड़ा सा पैनिक ज़रूर होता है, भले ही इनफ्लोज लिक्विडिटी के लिए हो सकते हैं, बट आउटफ्लोज आर डेफिनेटली कि जो लोग हैं उन्होंने उसको निकाला है फॉर लॉन्गर, कि वो उसको लॉन्ग टर्म के लिए रखना चाहते हैं। माइट भी जो इंस्टीट्यूशंस आई हैं, जो वेल्स हैं, उन्होंने जो बिटकॉइन एक्यूमुलेट किया है वो थोड़े लॉन्ग टर्म के लिए अब करना चाहते हैं एंड उन्होंने उसको एक्सटर्नल वॉलेट पे डाला है या कोल्ड स्टोरेज पे डाला है। तो ये कह सकते हो एक हॉडलिंग का प्रोसेस हो सकता है कि आप अब लंबे टाइम के लिए होल्ड होने वाला है ये, बट लेट्स सी ये कैसे काम करता है। बट येस, कहीं ना कहीं ये ज़रूर एक प्रॉपर, मैं कहूँगा एक पॉजिटिव कहीं ना कहीं तो है, क्योंकि हमको इनफ्लोज तो सुनने को रोज़ मिलते हैं बट आउटफ्लोज बहुत रेयर मिलते हैं, और जब आउटफ्लो मिला है तो वो बिगेस्ट है इन सेवन मंथ्स। अगली एक और पॉजिटिव न्यूज़ की मैं ये भी बात कर दूँ कि जो मैक्सिको के लेजिस्लेटिव मेंबर्स हैं उन्होंने क्या किया है, एक नया crypto रेगुलेशन लोअर हाउस में प्रेजेंट करने की तैयारी कर रहे हैं। देख सकते हो आप कि कैसे कैसे बड़े बड़े जो हैं अब कंट्रीज़ हैं, they are moving towards regulation, they want bitcoin to be a legal tender, legal asset या जैसे भी उसको ट्रीट करना चाहे, बट एट द एंड जो मेन पॉइंट आता है वो लीगल उस चीज़ को बनाना चाहते हैं एंड उसका फ्यूचर है वो उसको रखना चाहते हैं। बहुत पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही हैं एंड लेट्स सी हमको आने वाले दिनों में भी बहुत अच्छी अच्छी चीज़ें निकल के आएँ। प्लस मैं कल की चीज़ कवर करना चाहता हूँ, जो लोग सिक्योरिटी फंड से थोड़ा सा वो थे, डरे हुए थे कि जो कल रैंसमवेयर हैकर से नियर अबाउट जो एफबीआई ने बिटकॉइंस को किया है, तो लोग डरे हुए थे कि प्राइवेट कीज़ कहाँ से मिली उनको। सो, जो रिपोर्ट है उन्होंने इंडिकेट कर रहे हैं कि जो एफबीआई का जो एजेंसी है उन्होंने कस्टोडियल वॉलेट का एक्सेस लिया था कोर्ट ऑर्डर से। सो, तो ये कह सकते हैं कि जो मेन स्ट्रीम मीडिया है वो क्या कर रही है, बिटकॉइन नेटवर्क सिक्योरिटी को एक फंड बता रही है। सो, थोड़ा उस पर भी ध्यान दें, बिटकॉइन की सिक्योरिटी बहुत अच्छी है।
थोड़े दिनों में हमको क्लियर हो जाएगा कि ये क्या सीन था। बाकी लेट्स होप कि क्या अच्छी चीज़ें निकल के आए। बट ओवरऑल आज मार्केट में काफ़ी पॉजिटिव्स देखने को मिले हैं एंड हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आने वाले दिनों में मार्केट ज़रूर पॉजिटिव्स में जाएगी। बट येस, मैं आप ये बात ज़रूर सुने, अगर आप सोच रहे हैं कि crypto में आप आज इन्वेस्ट करेंगे और 21 दिन में पैसा डबल होने वाला है तो वो तो नहीं है। कई केसेस में हो भी जाता है बट मोस्ट प्रॉब्ली नहीं होने वाला। मार्केट रिकवरी में टाइम लगेगा। बिटकॉइन का प्राइस एक अच्छी ट्रेड वॉल्यूम चाहिए कि उसको स्काई स्पाइक मिल सके एंड आप सबको पता है बिटकॉइन जब ऊपर जाएगा तो बाकी सारे ऑल्ट्स धीरे धीरे हमको और स्टेबल होते हुए दिखेंगे, नए हाईज लोज सब देखने को मिलेगा। But yes, at the end of the day ये है कि आप सब पैनिक ना करें, आप सब डरे मत, सब ठीक होगा मार्केट में। बहुत पॉजिटिव न्यूज़ निकल के आ रही है एंड आई होप कि और पॉजिटिव निकल के आए एंड हमको एक अच्छा मार्केट में स्टेबिलिटी देखने को मिले आने वाले दिनों में। सो, यही था मेरा सारा वीडियो का सीन एंड आई होप मैंने सारे अपडेट्स क्लियर कर दिए होंगे जो सारे इंपॉर्टेंट अपडेट्स थे मेजर। एंड उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो करो लाइक, शेयर करो अपने दोस्तों के साथ और उनको बताओ कि क्या चल रहा है cryptocurrency मार्केट में। एंड यस यार, चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल पे आओ और चैनल को कर दो सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबाना ताकि लेटेस्ट वीडियोस और अपडेट्स के लिए सबसे पहले पता चले आपको। डेली बेसिस पे crypto एनालिसिस होते हैं, क्रिप्टो मार्केट न्यूज़ आती हैं, अलग अलग तरह की वीडियोस लेके आते रहते हैं हम। So please do subscribe and support us. So thank you so much. इस वीडियो के लिए इतना ही। तब तक आप सब अपना ख्याल रखें। मैं मिलता हूँ आपसे अगली वीडियो के लिए। तब तक के लिए सी या।